तो राजस्थान के युवाओं का प्रोग्राम है, उनकी हुंकार भरने का प्रोग्राम है राजस्थान का।
चेतावनी देना चाहते हैं कि राजस्थान के अंदर जिस भी सरकार को राज करना है उसको जाट समाज की बात सुननी पड़ेगी, उसके हक अधिकारों की रक्षा करनी पड़ेगी।
हमारे समाज विशेष का शक्ति प्रदर्शन है और ये युवाओं का प्रदर्शन है। हम अपना श्रेष्ठ करते हैं, हमारे सबसे ज़्यादा एम एल ए चुन के आते हैं, उसके बाद में हमें सी एम नहीं बनाया गया।
राजस्थान में जैसे जैसे चुनाव नज़दीक आते जा रहे हैं, वैसे वैसे हर समाज अपनी उपस्थिति दर्ज करा रहा है। चाहे युवा हो, महिलाएं हो, बुजुर्ग हो, अब हर कोई वर्ग अपनी कोशिश कर रहा है कि उनकी आवाज़ सरकार तक पहुंचे और उनकी मांगे भी सरकार तक पहुंचे। इसी उद्देश्य से आज हम जयपुर के बिरला ऑडिटोरियम में खड़े हैं, जहां युवा जाट महासभा और पंचायत का आयोजन किया जा रहा है। इस समाज के कुछ प्रबुद्ध लोग मेरे साथ हैं, आइए जानते हैं क्या है उनकी मांगे और क्या है उनकी सरकारों से उम्मीदें जो आने वाले राजस्थान में वो अपना प्रभाव दिखाएंगे। मैं आपसे जानना चाहूँगी सर कि राजस्थान में अगर सबसे बड़ा vote bank Jat vote bank माना जाता है और उसी की उपेक्षा कहीं ना कहीं सरकारें करती आ रही हैं, तो इस संदर्भ में आपका क्या कहना है?
आज राजस्थान का युवा जयपुर में इतिहास रचने जा रहा है। यहाँ युवाओं के लिए सरकार को ये मानना पड़ेगा, सरकार को चेताने के लिए ये है दोनों पार्टियों को कि जो सबसे बड़ी राजस्थान की सबसे बड़ी जाति है जाति है उसकी उपेक्षा की गई तो चुनाव में उनको परिणाम भुगतना पड़ेगा। ये अब की बार हमारे पहले ओ बी सी की सत्ताईस परसेंट आरक्षण, यहाँ इक्कीस दे रखा है, उसमें वर्गीकरण इसके खिलाफ ही आज हमने चुनाव में आज हुंकार भरने जा रहे हैं हम।
मैं आपसे जानना चाहूँगी कि आप लोग सब इस मंच के तले इकट्ठा हुए हैं और किस तरह से, अगर बेनीवाल की अगर हम बात करें, हनुमान बेनीवाल की, तो वो आपको क्या लगता है कि युवा वर्ग की जो आवाज़ उठा सकता है, क्या उन्हें ऐसे ही उम्मीदवारों की ज़रूरत है हनुमान बेनीवाल जैसे?
नहीं, ये तो पार्टी के लिए हम नहीं खड़े। हनुमान बेनीवाल जी को किन की आवश्यकता है वो तो वो देखेंगे, वो वो उनको पार्टी अपनी चलानी है। हम हनुमान बेनीवाल जी के लिए इकट्ठे नहीं हुए हैं यहाँ पे। उनको अपनी पार्टी चलानी है तो अपनी पार्टी के हिसाब से किसको खड़ा करेंगे वो तो उनको पे निर्भर करता है। आज का प्रोग्राम टिकट वितरण करने पर निर्भर नहीं है आज का प्रोग्राम।
मैं आपसे जानना चाहूँगी,
ये तो राजस्थान के युवाओं का प्रोग्राम है, उनकी हुंकार भरने का प्रोग्राम है राजस्थान का। आज यहाँ जयपुर की धरती पे इतिहास रखेंगे जाट युवा। इसके लिए हम कोई पार्टी के लिए उसके लिए इकट्ठा इकट्ठा नहीं हुए। पार्टियां हमारे पास आएंगे, हम पार्टियों के पास नहीं जाएंगे।
तो क्या आप क्या चेतावनी देना चाहते हैं सरकार को?
हम चेतावनी देना चाहते हैं कि राजस्थान के अंदर जिस भी सरकार को राज करना है उसको जाट समाज की बात सुननी पड़ेगी, उसके हक अधिकारों की रक्षा करनी पड़ेगी। क्योंकि दोनों ही पार्टियां जो बड़ी पार्टियां हैं उन्होंने जाट समाज को पिछले पिछली बार भी उन्होंने टिकटें काटी थी, अब की बार भी टिकटें काट रही हैं। ऐसा हम हरगिज़ नहीं होने देंगे। एक व्यक्ति विशेष के लिए एक समाज को टारगेट करना, इन समाज को, इन पार्टियों को आज हम दिखाने आए हैं और हमारे ये मुद्दे हैं, आठ मुद्दे, वो अपने मैनिफेस्टो में शामिल करेंगे। उसी पार्टी के साथ जाट समाज का युवा रहेगा और तन मन धन से लड़ेगा और अपने कैंडिडेट को जिता के लाएंगे।
तो जिन आठ मुद्दों की आपने बात की है, क्या आप उनको बता पाएंगे हमारे दर्शकों को?
आठ मुद्दों के बारे में चर्चा हमारे बड़े बड़े उस पर जो जिन्होंने रिसर्च किया है वो बैठे हैं, उनसे हम मिलके एक पारित करवा के सभी पंचायत बैठी है तो पंच परमेश्वर बैठेंगे, उनसे पारित होके और ये हम सभी पार्टियों को भेजेंगे। और उसके बाद जो भी पार्टी अपने मैनिफेस्टो में शामिल करेगी हम उसके खिलाफ उसके साथ रहेंगे और जो नहीं करेगी उसके खिलाफ रहेंगे। मेन हमारा क्या है, युवाओं का, युवाओं के लिए जिस सरकार ने काम किया है जो काम करेगी उसके साथ हम रहेंगे, चाहे खेती हो, खेती किसानी की बात हो, क्योंकि सबसे बड़ा रोज़गार किसान है। आज खेती की हालत क्या है राजस्थान के अंदर, पानी की कोई व्यवस्था नहीं है। जल मंत्री यहाँ पे पहली बार जल मंत्री बना राजस्थान का, उसने क्या किया? तो हम ये तमाम हमारी बातें हैं, तो हम ये अंदर रखेंगे। आप आयोजन में आए और अपने लुत्फ उठाइए, आज मज़े देखिए। जयपुर की धरती पर एक महा आयोजन होने जा रहा है, आप देखोगे तो मज़े आएंगे, क्योंकि पहली बार राजस्थान की धरती पर युवाओं का पहला प्रोग्राम है।
जी बिल्कुल, युवा बिल्कुल जोश से भरे हुए हैं यहाँ पर, सब में इतना जोश है और हर कोई अब हुंकार लगाने के लिए आमदा है कि अब सरकार को जो नींद में वो सो रही है उसे जगाने की ज़रूरत है। मैं आपसे जानना चाहूँगी कि जो गहलोत सरकार है उसमें जो पेपर लीक हुए, युवाओं का जितना भी आप जित आप युवाओं के लिए इकट्ठा हुए हैं, युवाओं के मुद्दों पर बात करने के लिए इकट्ठा हुए हैं, तो आपको क्या लगता है कि गहलोत सरकार पूरी युवाओं की उम्मीदों पर विफल रही है?
आ, मैं किसी सरकार की हम बात नहीं करेंगे, सबसे पहले तो बात करेंगे जो ये जो पंचायत है ये युवा महापंचायत है। आज हमारे समाज की जो एम एल एज में सबसे ज़्यादा बड़ी भागीदारी हमारे समाज की है। आज तक हमें सी एम नहीं दिया गया, काबिल होने के बाद में हमारे जो बड़े बुजुर्ग हैं उनको मैनिपुलेट किया गया, उनकी तुष्टिकरण की गई। तो आज सारे युवा इकट्ठे हो रहे हैं और अभी ये युवा है ना, ना तो तुष्टिकरण का शिकार होंगे ना किसी से मैनिपुलेट होंगे, और हम अपनी हक की लड़ाई लड़ेंगे, इसके लिए इकट्ठा हुए हम।
जी, तो आप लोग जो अपनी आवाज़ सरकार तक पहुंचाना चाहते हैं तो कुछ नारे वगैरह आपने बनाए होंगे, तो मैं चाहूँगी कि आप सब लोग मिलकर वो नारा सरकार तक पहुंचा दें, क्योंकि अभी भी बहुत सारे ऐसी चीज़ें हैं जो सरकार खुद में ही उलझी हुई है, वो अपनी उन उलझनों से बाहर नहीं निकल पा रही।
आ, ये मैं सरकार की बात नहीं करेंगे हम ज़्यादा यहाँ पर, क्योंकि ये हमारे समाज विशेष का शक्ति प्रदर्शन है और ये युवाओं का प्रदर्शन है। हम अपना श्रेष्ठ करते हैं, हमारे सबसे ज़्यादा एम एल ए चुन के आते हैं, उसके बाद में भी हमें सी एम नहीं बनाया गया, योग्य होने के बाद में नहीं बनाया गया। मैं किसी समाज की अन्य समाज की तुष्टिकरण की बात नहीं करूंगा, हम हमारे विशेष वर्ग को उत्थान करने की हम बात करेंगे और हम जितना हमारा जनाधार आता है या जितना प्रतिशत हमारे वोट्स या एम एल ए आते हैं उसके आधार पर हम मांग करेंगे और जो पार्टी हमें महत्व देगी या आगे बढ़ाएगी हम उसके साथ रहेंगे।
मैम, मैं आपसे जानना चाहूँगी आपका क्या कहना है इस मसले पर कि ये जो पार्टी के लिए आप लोग अभी समाज के लिए इकट्ठा हो रहे हैं, तो क्या ये इकट्ठा होना दबाव बनाने की राजनीति है?
नहीं, दबाव बनाने की राजनीति नहीं, लेकिन इनको गवर्नमेंट सरकार को ये समझना चाहिए कि जाट युवा शक्ति जाटों के पीछे ये सरकार बन रही है, लेकिन वो हमारे को क्यों नहीं देती है पद? जाटों को काटने के, पाँव काटने के काम करती है गवर्नमेंट। तो हम यही सी वजह ये बताना चाहते हैं गवर्नमेंट को कि हमारी भी कुछ, धन्यवाद आपके लिए, बहुत बहुत thank you, शुक्रिया।
तो देखा आपने किस तरह से हर एक युवा में उत्साह भरा हुआ है, जोश भरा हुआ है और अभी सभी लोग इकट्ठा होकर अपने समाज की ताकत का शक्ति प्रदर्शन करेंगे। और इन्होंने साफ साफ कह दिया है कि जो सरकार इनकी मांगों को अपनाएगी वो उसी सरकार का साथ देंगे। क्या है आपकी राय, जरूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। कैमरामैन चेतन के साथ चेतना शर्मा, राजस्थान Samvad. नमस्कार। कौन देखता है अब टीवी? टीवी पर आपको कितनों ने देखा ये कैसे पता चलेगा? घर घर इंटरनेट पहुंचने के बाद अब सब कुछ है डिजिटल।
आपका वीडियो कितनों ने देखा ये हर पल आपको पता चलेगा, इसलिए डिजिटल मीडिया में बनाइए अपनी पहचान।
साढ़े चार करोड़ से ज़्यादा व्यूज़ और तीन लाख सत्ताईस हज़ार से ज़्यादा सब्सक्राइबर वाले राजस्थान के चैनल राजस्थान Samvad पर करवाइए कवरेज।
ज्यादा जानकारी के लिए व्हाट्सएप करें seven double three double nine double zero five four nine पर।